नमस्कार, स्वागत है आपका News29India में। मैं हूं आपके साथ कविता पांडे। कोरोना वायरस की वजह से एशिया कप और टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप रद्द हो चुके हैं, जिसके बाद अब एक अच्छी खबर भी है। लॉकडाउन की वजह से पिछले चार महीने से क्रिकेट से दूर रहे फैंस का इंतजार अब खत्म होने वाला है। इंडियन प्रीमियर लीग अपने सीजन तेरह के साथ लौट रहा है। हालांकि पिछले सीजन के मुकाबले इस बार काफी कुछ बदला बदला होगा। आयोजन कहां होगा, कैसे होगा और क्या सुरक्षित रहेगा, इस पर चर्चाओं का दौर शुरू हो गया है। बीसीसीआई ने आईपीएल सीजन 13 के लिए उनतीस मार्च से 24 मई तक की तारीख तय कर रखी थी, लेकिन लॉकडाउन के चलते आयोजन टलता गया। फिर सुनने में आया कि मुंबई और उसके आसपास के सेंटर्स पर बिना दर्शकों के आईपीएल मैच कराए जा सकते हैं, लेकिन महाराष्ट्र में तेजी से कोरोना केस बढ़े, लिहाजा यह सिर्फ विचार ही रह गया। एशिया कप और टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप जैसे टूर्नामेंट होने थे, लेकिन संक्रमण का खतरा देखते हुए आईसीसी ने इन्हें भी रद्द कर दिया। इससे आईपीएल के लिए रास्ता खुल गया। एशिया कप और टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप रद्द होने से बीसीसीआई को आठ हफ्ते का विंडो पीरियड मिल गया है। इसमें आईपीएल कराया जा सकता है। सूत्रों का कहना है कि आईपीएल 19 सितंबर को शुरू होगा, 8 नवंबर को फाइनल खेला जाएगा। इक्यावन दिन तक चलने वाले टूर्नामेंट में हर टीम चौदह-चौदह मैच खेलेगी, जिसमें कुल 60 मैच खेले जाएंगे। मैच शाम साढ़े सात बजे शुरू हो सकते हैं। भारत में ये 8 बजे से शुरू होते थे। इस बार आईपीएल यूएई में है, जिससे मैचों की टाइमिंग में बदलाव हो रहा है। आईपीएल की गवर्निंग काउंसिल के चेयरमैन ब्रजेश पटेल ने भी यह पुष्टि की है कि सितंबर अक्टूबर में आईपीएल का सीजन तेरह होगा। हालांकि इस पर अभी सरकार की मंजूरी मिलना बाकी है। Bureau report, news 29 India. इस बार आईपीएल में उतरने के साथ ही महेंद्र सिंह धोनी क्रिकेट में अपनी वापसी करेंगे। ऑस्ट्रेलिया के पूर्व बल्लेबाज और कमेंटेटर डीन जोन्स को लगता है कि धोनी का आईपीएल में प्रदर्शन अभी इस भारतीय टीम में उनकी वापसी को लेकर काफी मायने रखता है। जोन्स ने साथ ही यह भी कहा कि कोविड 19 के कारण मिला ब्रेक पूर्व कप्तान के लिए फायदेमंद साबित हो सकता है। डीन जोन्स ने एक इंटरव्यू में कहा कि इस समय तो ऐसा लग रहा है कि भारतीय चयनकर्ता ऋषभ पंत और केएल राहुल के साथ है। अगर धोनी आईपीएल में अच्छा करते हैं तो वह टीम में आ सकते हैं, लेकिन उनका प्रदर्शन अच्छा नहीं रहता है तो उनके लिए दरवाजे निश्चित तौर पर बंद हो जाएंगे। जोन्स ने यह भी कहा, उन्होंने हालांकि दरवाजे खुले रखे हैं, यह ब्रेक उनके लिए अच्छा हो सकता है। उनको अच्छा ब्रेक मिला है और अगर वह वापसी करना चाहते हैं तो यह अच्छा ब्रेक है। यकीन कीजिए, जैसे आपकी उम्र बढ़ती जाती है आपके लिए वापसी करना मुश्किल हो जाता है। उनचालीस साल के धोनी ने आखिरी बार अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट पिछले साल विश्व कप के सेमीफाइनल में न्यूजीलैंड के खिलाफ खेला था। तब से वह आराम के नाम पर टीम से बाहर हैं। टीम के कोच रवि शास्त्री ने पहले कहा था कि धोनी का टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप टीम में चयन आईपीएल पर निर्भर करेगा। Bureau report, news 29 India.
इंग्लैंड दौरे के लिए ट्रेनिंग कैंप शुरू होने से पहले ही दक्षिण अफ्रीकी महिला क्रिकेट टीम के तीन सदस्य कोरोना संक्रमित पाए गए हैं। इसमें एक सपोर्ट स्टाफ और बाकी दो खिलाड़ी हैं। टीम का ट्रेनिंग कैंप 27 जुलाई से प्रिटोरिया में शुरू होने वाला है। खिलाड़ियों के कोरोना पॉजिटिव पाए जाने के बाद क्रिकेट साउथ अफ्रीका ने सभी को कैंप से हटा दिया है। सीएएसए की ओर से जारी बयान में कहा गया है कि हम इस बात की पुष्टि कर सकते हैं कि टीम के तीन सदस्यों की कोरोना रिपोर्ट पॉजिटिव आई है। संक्रमित पाए गए खिलाड़ी और सपोर्ट स्टाफ को अब 10 दिन के लिए सेल्फ आइसोलेशन में जाना होगा और वे अब ट्रेनिंग कैंप का हिस्सा नहीं होंगे। सीएएसए ने आगे कहा कि तीनों सदस्यों में कोरोना के हल्के लक्षण हैं। हमारी मेडिकल टीम उनका इलाज कर रही है। कोरोना प्रोटोकॉल के तहत वह डॉक्टरों के निगरानी में रहेंगे। दक्षिण अफ्रीका की महिला टीम ने आखिरी मैच इसी साल मार्च में टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में खेला था। तब टीम सेमीफाइनल में ऑस्ट्रेलिया से हारी थी। दक्षिण अफ्रीका को ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ जून में घरेलू सीरीज खेलनी थी, जो कोरोना के कारण टाल दी गई थी। Bureau report, news 29 India. खेलों की दुनिया में भारत का दबदबा बनाने के लिए खेल मंत्री किरण रिजिजू ने महत्वाकांक्षी योजनाओं पर प्रकाश डाला है, जिसमें फिटनेस और खेल संस्कृति को बढ़ावा देना अहम है। शनिवार को इमाइंड रॉक्स इवेंट के शुरुआती सत्र में रिजिजू ने कहा कि देश में खेल संस्कृति का प्रसार हो और यह जीने का तरीका बने। किरण रिजिजू ने कहा कि प्रधानमंत्री narendramodi सभी के लिए एक प्रेरणा रहे हैं और सरकार द्वारा ओलंपिक टास्क फोर्स निकट भविष्य में इस दिशा में कुछ बड़ा करने में मदद करेगी। प्रधानमंत्री के फिट india मूवमेंट पहल की सराहना करते हुए रिजिजू ने कहा कि 70% भारतीयों ने अपनी फिटनेस का मूल्यांकन करना शुरू कर दिया है और जीवन के उस पहलू का ध्यान रख रहे हैं। उन्होंने कहा, मेरे दो उद्देश्य हैं, एक तो भारत को स्पोर्टिंग पावर हाउस बनाना और दूसरा देश में खेल संस्कृति को विकसित करना है। इसलिए प्रधानमंत्री narendramodi हम सभी के लिए प्रेरणादायक मार्गदर्शक रहे हैं। पीएम ने ओलंपिक टास्क फोर्स का गठन किया है, रिपोर्ट आ गई है और हम इसे पहले से ही लागू कर रहे हैं। रिजिजू ने कहा, पीएम ने फिट india मूवमेंट लॉन्च किया, यह वह आधार है जिससे हम एक ऐसे देश के रूप में उभरेंगे जिसमें फिट लोग होंगे। इससे पहले 70% भारतीय फिट नहीं थे, अब लोग अपनी फिटनेस का ख्याल रख रहे हैं। Bureau report, news 29 India. तो आप देखते रहिए News29India, एक देश सारे प्रदेश।